नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Punjab Haryana Himachal. मैं हूं आपके साथ श्रमित चौधरी और सबसे पहले Punjab की सियासत की बात। Punjab में सियासी पारी पूरे शबाब पर है। Punjab विधानसभा में पूरी रात राजनीतिक गहमा गहमी देखने को मिली। पहली बार ऐसा हुआ कि अविश्वास प्रस्ताव गिरने से खफा नेता विरोध में सदन में ही बैठ गए, बावजूद इसके कि विधानसभा की लाइट्स बंद कर दी गई, लेकिन कांग्रेस विधायक डटे रहे। तो ये है Punjab विधानसभा के बाहर की और अंदर की स्थिति, किस तरीके से कांग्रेस के विधायक डटे हुए हैं। सियासी गहमा गहमी जारी है और सोमवार रात से ही अविश्वास प्रस्ताव गिरने से नाराज कांग्रेस विधायकों का धरना जारी है। सदन में जहां कांग्रेस के विधायक डेरा जमा रहे थे, तो वहीं विधानसभा के बाहर भी सुबह तू तू मैं मैं देखने को मिली, हाथापाई देखने को मिली। दरअसल कांग्रेस विधायकों के धरने को देखते हुए सुरक्षा बढ़ा दी गई और सदन से बाहर जाने वाले विधायकों को जब अंदर आने से रोका गया तो हंगामा हो गया और विधायकों और सुरक्षा कर्मियों के बीच तू तू मैं मैं हो गई। सांसद, राज्यसभा सांसद अंबिका सोनी ने विधानसभा में जाने की कोशिश की, लेकिन उन्हें बाहर ही रोक दिया गया। लेकिन फिर आप देखिए कि किस तरीके से जो विधायक बाहर गए थे थोड़ी देर के लिए, जब वो अंदर आने लगे तो फिर कैसे हंगामा हुआ। राजा वड़िंग आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं, कैसे वो पुलिस कर्मियों से आमने सामने जो है उनकी तू तू मैं मैं हुई और जो बाहर गए हुए विधायक थे वो भी अंदर आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इस दौरान गहमा गहमी हो गई गेट पर। सुरक्षा कर्मियों ने इनको रोकने की कोशिश की, लेकिन इस दौरान वहां पर गहमा गहमी देखने को मिली। हालांकि बाद में ये विधायक अंदर आ गए। दो तस्वीरें अब आपको दिखाते हैं किस तरीके से विधानसभा के बाहर जो गेट है वहां पर एंट्री को लेकर वहां पर ये हंगामे की तस्वीरें देखने को मिली। सुरक्षा कर्मियों से तू तू मैं मैं हुई अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग की, और इसके अलावा अंबिका सोनी को एंट्री नहीं मिली। उन्होंने बातचीत की, अपना राज्यसभा का कार्ड दिखाया राज्यसभा मेंबर होने का, लेकिन उनको विधानसभा में दाखिल होने की अनुमति नहीं मिली। और विधानसभा में एंट्री को लेकर विधायकों और सुरक्षा कर्मियों में तू तू मैं मैं हुई। आप देख सकते हैं कैसे गेट पर काफी गहमा गहमी वाली तस्वीरें देखने को मिली। सुरक्षा कर्मियों के साथ जूझते हुए नजर आए कांग्रेस के विधायक और हालात का जायजा लिया जी मीडिया संवाददाता पुनीत परिंचा ने।
इस वक्त हम Punjab विधानसभा के बाहर मौजूद हैं और ये बाहर का आप नजारा देख रहे हैं जहां पर कांग्रेस जो विधायक थे वो पूरी रात जो है अंदर धरने पर बैठे हुए थे, लेकिन सुबह कुछ कांग्रेस विधायक जो है जरूरी काम से बाहर निकले थे, वो उनको अब अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है। इस समय यहाँ पर जो देख सकते हैं आप विधायक जो है वो बाकायदा जो है यहाँ पर बहसबाजी हो रही है। बलबीर सिद्धू और उसके साथ साधु सिंह धर्मकोट भी यहाँ पर मौजूद हैं। सर, अंदर नहीं जाने दिया जा रहा, आप बाहर आए थे सुबह?
ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਮਰਡਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਸਾਰੇ ਜਾਗਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਟਸ ਤੋਂ ਮਸ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਈਵਨ ਜਿਹੜੀ ਪਾਵਰ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਕੱਟ ਕੱਟ ਲਾਤਾ ਸੀਗਾ। ਅਸੀਂ ਗਰਮੀ 'ਚ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਭੁੱਖੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਰਾਤ ਕੱਟੀ ਹੈ, ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਬਜਾਏ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨ ਦੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜੋ ਅੱਜ ਹਾਲਾਤ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਭੱਜ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਿਬੇਟ ਕਰੇ, ਜੋ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਫਲੋਰ ਆਫ ਦਾ ਹਾਊਸ ਅਸੀਂ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕ ਲਾ ਕੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਗੇਟ ਤੇ ਲਾਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਬੜੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਤੇ ਬੜੀ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਮਰਡਰ ਆਫ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਹੈ।
ਇਤਿਹਾਸ ਇਤਿਹਾਸ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇੱਥੋਂ ਐਮਐਲਏ ਨੂੰ ਗੇਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਬਾਦਲ ਦੇ ਤਾਂ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਮਾਇਤੀ ਨੇ ਉਹ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੇ।
तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पर परिस्थिति जो बनी हुई है, यहाँ पर अभी जो विधायक हैं कांग्रेस के वो अंदर जाना यहाँ पर चाह रहे हैं, लेकिन उनको अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है। धर्म साधु सिंह धर्मसोत जो है वो सुबह ब्लड प्रेशर की दवाई लेने के लिए गए थे, लेकिन जब वापस आए तो यहाँ पर गेट जो है वो बंद हुए हैं। तो जो यहाँ पर जो ओह पोह की स्थिति जो यहाँ पर बनी हुई है वो आप देखते देख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि जो अधिकारी हैं उनका ये कहना है कि उनके ऊपर ऊपर से उनको जो उच्च अधिकारी उनका फोन आया हुआ है और वो ये निर्देश जो उनको मिले हुए हैं उसके मुताबिक वो ये गेट नहीं खोल सकते हैं। और वहीं ये जो विधायक हैं जो कांग्रेस, उनका ये कहना है कि वो चुने हुए प्रतिनिधि हैं और ऐसे में उनको विधानसभा में जाने का पूरा हक है, लेकिन जो स्थिति है वो यहाँ पर काफी तनावपूर्ण बनी हुई है। कैमरा पर्सन आकाश के साथ पुनीत प्रिंजा, जी मीडिया, चंडीगढ़।
और विधानसभा के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। विधायकों के समर्थन में चंडीगढ़ आई अंबिका सोनी को सुरक्षा कर्मियों ने विधानसभा में जाने से ही रोक दिया।
पच्चीस तीस एमएलए हमारे अंदर हैं, ये बोलना चाहते थे और इनका हक है कि जब भी विधानसभा का अधिवेशन हो, विशेष तौर पर विपक्ष को अधिकार है कि वो नो कॉन्फिडेंस का मोशन मूव करें। आज जो Punjab के हालात हैं उन पर रोशनी डालें, जो रोज आए दिन तीन तीन आत्महत्याएं हो रही हैं किसानों में, उसके उसका जिक्र करें, किस लिए लोग हमें चुनते हैं। और अगर उनको बोलने ना दिया जाए, स्पीकर अपनी चेयर छोड़कर डिप्टी स्पीकर को बैठा दे और वो सब लोग बाहर चले जाएं, ये कोई डेमोक्रेटिक तरीका नहीं है।
कांग्रेस के कुछ विधायक सदन से बाहर आए थे और उन्हें सदन में धरना दे रहे विधायकों के पास नहीं जाने दिया गया, जो अब धरने पर बैठ गए हैं। बाहर बैठे विधायकों से खास बातचीत की जी मीडिया संवाददाता ने।
ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਗੇਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰਲਾ ਗੇਟ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੋਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਐਂਟਰੈਂਸ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਰੋਡ ਆ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਔਰ ਉੱਥੇ ਬਾਕਾਇਦਾ ਬੈਰੀਕੇਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਜਿਹੜੇ ਐਮਐਲਏਜ਼ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਠੀਕ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਫੋਰਸ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇੱਥੇ ਤੈਨਾਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਰਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਭੱਠਲ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਪਣਾ ਵੇਰਕਾ ਸਾਹਿਬ, ਤਮਾਮ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਜਿਹੜੇ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਭੱਠਲ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਮ, ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ?
ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਐਮਐਲਏ ਐਮਐਲਏ ਭਵਨ ਵਾਲੀ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰਾਈਟ ਹੈ ਕਿ ਐਮਐਲਏ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਬਣੀ ਹੈ ਅਸੈਂਬਲੀ, ਉਹ ਐਮਐਲਏ ਲਈ ਬਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਐਮਐਲਏ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਚਾਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਅਜੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਾਲਾ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਹੈ, ਪੰਜ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਅਜੇ ਸਾਡਾ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਗੇਟ ਉਹ ਵੀ ਦੂਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਗੇਟ ਤੋਂ ਹੀ ਰੋਕ ਲਿਆ ਗਿਆ।
ਪੰਜ
ਕੀ ਡਰ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ? ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਢਿੱਲਾ ਹੋਵੇ ਮੱਠਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ, ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਹਾਲ ਹੈ, ਤੇ ਰਾਤ ਭਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਆ।
ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬੈਠੇ ਆ ਉੱਥੇ ਰਾਤ ਦੇ ਹੀ।
ਇੰਨੀ ਗੈਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸਰਕਾਰ,
ਅੰਬਿਕਾ ਸੋਨੀ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਆਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਗੇਟ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਹੈ।
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੋ ਬੈਠੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਕੋਈ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਵਿਧਾਨਕ ਤੌਰ ਤੇ ਉੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਦਫ਼ਤਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
ਇਹ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਹੈ, ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਮੋਸ਼ਨ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਦੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਕਿ ਐਮਐਲਏ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਔਰ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ, ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਆਪ ਵਿਗਾੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਸਰਕਾਰ ਆਪ ਤੁਰੀ ਹਾਲਾਤ
ਸਾਡੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਬਣਾਤਾ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਐਡਾ ਬੇਇਨਸਾਫ, ਐਡਾ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਗਲਾ ਘੁੱਟਤਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਿਆ ਪਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦੇ।
ਲੇਡੀ ਮੈਂਬਰ।
ਔਰ ਪਤਾ ਕਰਿਆ
ਐਮਐਲਏ ਨੂੰ ਐਮਐਲਏ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇ ਰਹੇ।
ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਹਸਪਤਾਲ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਏ।
ਵੇਰਕਾ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਗੇ ਦੀ ਰਣਨੀਤੀ ਕੀ ਰਹੇਗੀ ਹੁਣ ਇਸ ਵਿੱਚ?
ਦੇਖੋ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਤੋਂ ਸੜਕ ਤੱਕ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉਤਰੇ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਲੜਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹ ਲੜਾਈ ਹੁਣ ਡੇ ਬਾय ਡੇ ਵਧੇਗੀ। ਹੁਣ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰ ਹੁਣ ਇਹ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਤਰੇ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਅਜੇ ਵੀ ਸੁਧਰ ਜਾਏ, ਅਜੇ ਵੀ ਇਹ ਮੰਨ ਲਏ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜਾ ਅਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਲਿਆਂਦਾ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ, ਉੱਤੇ ਬਹਿਸ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਉੱਥੋਂ ਭੱਜ ਗਈ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਲਿਆਂਦਾ 3 ਘੰਟਿਆਂ ਲਈ ਇਹ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਬਹਿਸ ਲਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਔਰ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਕੁਰਸੀ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ, ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਸੀਟਾਂ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ, ਸਾਰਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਭੱਜ ਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਰਾਤ ਦੇ ਲੱਭਣ ਡਏ ਆ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ, ਉਹ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਇਹ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਹੁਣ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ, ਤਦ ਤੱਕ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ ਜਦ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਤਵਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜਾਂਦਾ।
ਤੇ ਲੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਜਾਰੀ ਰਹਿਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੀ ਜੀ ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨਾ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਹੱਕ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਲੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਅਸੀਂ ਲੜ ਰਹੇ ਸੀ
ਡਿਮਾਂਡ ਕੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ?
ਸਾਡੀ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹ ਹੈ,
ਉਹ ਰੋਕਤੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ।
ਸਾਡੀ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਐਮਐਲਏਆਂ ਦੇ ਹੱਕਾਂ ਤੇ ਛਾਪਾ ਨਾ ਮਾਰੇ।
ਜੀ ਜੀ ਮੈਮ,
ਇੰਨਾ ਅਨਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਨਾ ਬਣਨ। ਸਾਡੀਆਂ ਲੇਡੀ ਮੈਂਬਰਸ ਅੰਦਰ ਬੈਠੀਆਂ, ਰਾਤ ਭਰ ਅੰਦਰ ਰਹੀਆਂ, ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਇੱਕ ਕਾਲਖ ਹੈ। ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈਗਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਆਈਂ ਸਾਨੂੰ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਰੋਕਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੜਾਈ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਤਾਂ ਆ ਹੀ ਗਈ ਹੈ।
ਜੀ ਤੁਸੀਂ
ਇੱਕ ਐਮਐਲਏ ਨੂੰ ਇੱਕ ਐਮਐਲਏ ਨੂੰ ਵਿਧਾਨ 'ਚ ਜਾਣ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਐਮਐਲਏ, ਤਾਂ ਐਮਐਲਏ ਜਾ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਉਠਾਏਗਾ? ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਚੁਣਿਆ, ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣੀ ਆ।
ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਕੱਲ ਬਹਿਸ ਖਤਮ ਹੋਈ ਸੀ ਮੁੜ ਤੋਂ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇ?
ਬਿਲਕੁਲ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਟੈਂਡ ਇਹੀ ਹੋਏਗਾ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੀ ਸਟੈਂਡ।
ਉੱਥੇ ਸਾਡਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹੀ ਸਟੈਂਡ ਹੋਊਗਾ। ਕੱਲ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸੈਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਸਟੈਂਡ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਚ ਆ ਗੱਲਾਂ ਨਵੀਆਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਜਿਹਦੇ ਚ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਮੋਸ਼ਨ ਦੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੱਲ ਜੋ ਸਾਡਾ ਸਟੈਂਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਉਹੀ ਅਸੀਂ ਮੁੱਦਾ ਲੈ ਕੇ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਔਰ ਪਲੱਸ ਉਹ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਮੋਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਤੇ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ।
ਅੱਜ ਰਾਤ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਇਦਾਂ ਹੀ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ ਜੀ?
ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ
ਅੱਜ ਵੀ ਰਹਾਂਗੇ, ਕੱਲ ਰਾਤ ਵੀ ਰਹਾਂਗੇ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੀ ਐਂ ਬੈਠਾਂਗੇ।
ਤੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਤਮਾਮ ਜਿਹੜੇ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ, ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਾਹਰ ਮੇਨ ਰੋਡ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਅੰਦਰ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇੱਥੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੇਟ ਹੈ ਉਹ ਲਗਭਗ ਇੱਕ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਵਜੂਦ ਇਸ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਗਰਮਾਂਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਕੁਝ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁਨੀਤ ਪ੍ਰਿੰਜਾ, ਜ਼ੀ ਮੀਡੀਆ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ।
तो कांग्रेस अब सख्ती के मूड में आ गई है। कांग्रेस के विधायक आपने देखा किस तरीके से सड़कों पर बैठ गए हैं। सदन के अंदर भी मोर्चा संभाल रखा है, सड़क पर भी मोर्चा संभाल रखा है। तीन तस्वीरें आपके सामने हैं। विधानसभा के बाहर सख्त सुरक्षा घेरा देखने को मिल रहा है और दूसरी तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, विधानसभा में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पहुंचे, परिसर में एंट्री नहीं मिली और इस तस्वीर में परिसर के गेट पर अंबिका सोनी नजर आ रही हैं, जिन्हें आईडी कार्ड दिखाए जाने के बावजूद भी परिसर में एंट्री नहीं मिली। तीसरी तस्वीर सुरक्षा कर्मियों से भिड़ते कांग्रेस के विधायकों की है और विधानसभा परिसर में दाखिल होने के लिए पुरजोर कोशिश ये कर रही हैं। जगतार भुल्लर जी मीडिया संवाददाता इस वक्त हमारे साथ चंडीगढ़ से मौजूद हैं। जगतार, इस वक्त कांग्रेस पूरे मूड में नजर आ रही है। कांग्रेस जो है अब सदन के अंदर भी उसने मोर्चा संभाल लिया है और सदन के बाहर भी मोर्चा संभाल लिया है।
हमारे साथ मैडम भट्ठल है, डॉक्टर राजकुमार जी है, केवल ढिल्लों जी है, अमरीक सिंह जी है, दयाल सिंह हम सब लोग यहाँ बैठे हैं।
हाँ, बिल्कुल, कह सकते हैं, शर्मद हमारे साथ वरिष्ठ एमएलए और Punjab के पूर्व मुख्यमंत्री अभी भी राजेंद्र कौर भट्ठल जी। राजेंद्र कौर जी, ये भी आपको दिन देखने पड़ते थे कि आप
बाहर हम खड़े हैं, उनके पास ना दवाई जाने।
चलिए, इस वक्त बीजेपी नेता तरुण चुघ का कहना है कि कांग्रेस को बोलने का पूरा मौका दिया गया, लेकिन कांग्रेस ने मर्यादा का उल्लंघन किया।
ਪੂਰਾ ਸਮੇਂ ਮਿਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਮੁਖੀਆ ਬੋਲੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਚੁਣਾਵ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸੁੱਤੀ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਲੋਕ ਪਬਲਿਕ ਚ ਆਪਣੀ ਇਮੇਜ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਟੰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕ ਫਿਲਮੀ ਫਿਲਮੀ ਸਟੰਟ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਇੱਕ ਭੱਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਸੱਤਰ 'ਚ ਰਾਤ ਸੋ ਜਾਈਏ ਸਦਨ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸਦਨ ਇੱਕ ਮੰਦਰ ਹੈ ਔਰ ਮੰਦਰ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਨਿਖੇਧੀਯੋਗ ਕਦਮ ਹੈ।
तो बीजेपी इसका विरोध कर रही है और कांग्रेस के इस एक्शन को बता रही है कि ये मजाक किया जा रहा है कांग्रेस की तरफ से। हमारे साथ हैं जगतार भुल्लर, जी मीडिया संवाददाता इस वक्त चंडीगढ़ से हमारे साथ मौजूद हैं। जगतार, इस वक्त कांग्रेस पूरे जोश में नजर आ रही है और सरकार की तरफ से अभी जो है इस स्थिति से निपटने को लेकर पत्ते नहीं खोले जा रहे।
आज हमें रोका गया है तो हमारा जो लड़ाई जारी है। हमारे आज प्रेसिडेंट कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जो सड़कों पे आई है, पहले कुछ हमारे एमएलए अंदर बैठे हैं रात भर, जहां ना बिजली थी ना पानी था, लेडी मेंबर भी थी, लाइट भी बंद कर दी गई, पंखे भी बंद कर दिए गए, खाना नहीं, कोई शुगर का मरीज है, दवाई नहीं जा सकती, उनको अंदर बैठे हैं, सारा कुछ बंद कर दिया, कैदी बना दिया, लोगों ने एमएलए बनाया, उन्होंने कैदी बंदी बना दिया, हम सड़कों पे बैठे हैं, हमें टेररिस्ट बना दिया। और इस कारण के लिए हमारी लड़ाई अब इसमें सरकार जिम्मेवार है, क्योंकि हम चाहते थे कि सरकार का कोई मैसेज, सरकार का कोई नुमाइंदा या स्पीकर, जिनके ऊपर हम समझते थे स्पीकर कॉमन होता है, राइट है, वो आए, आकर हमारे एमएलए को कहे कि हम चौदह को जो डिस्कशन शुरू कराएंगे तो लोगों की बात सुनेंगे। लोगों की बात करना तो नहीं, उन्होंने सुनना ही था, लेकिन उसके लिए ना ही तो स्पीकर साहब की तरफ से, ना ही सरकार की तरफ से कोई पहलकदमी आई है। तो हम तो लोगों के लोग हैं, लोगों के चुने हुए लोग हैं, हम लोगों के साथ हैं, हमारी लड़ाई जारी है, अंदर भी जा रही है। जो सड़क पे आप देख रहे हो, जहां पे लाठियां लेकर लेडीज कांस्टेबल्स भी दूसरे भी खड़े हैं, जहां भी जा रही है। और दूसरा हमारे पीसीसी प्रेसिडेंट ने सारे Punjab में कह दिया, आज सारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में से हमारी जो कांग्रेस है उनको प्रेसिडेंट साहब ने हिदायत की है, मुझे बताया उन्होंने टेलीफोन पे कि वो भी रोज धरने कर रहे हैं, मेमोरेंडम दे रहे हैं। लेकिन हमें लगता है कि सोई हुई सरकार, जो नशे के चूर में सुती हुई सरकार है, ये जागेगी नहीं। इनको आप Punjab के लोग चार महीनों के बाद जगाकर बाहर निकाल कर फेंकेंगे। हमारी जंग शुरू है, हमारी जंग सड़क पे आ चुकी है, हमारी जंग Punjab के लोगों के लिए।
कांग्रेस का मिशन 2017 है। लाल सिंह जी, आप बड़े वरिष्ठ एमएलए, कई दफा चुनकर लोगों ने आपको विधानसभा में भेजा, कभी ऐसे दिन भी कि रात के समय कांग्रेस पार्टी को प्रोटेस्ट करना पड़ा हो?
ऐसा है कि 40 साल की मेरी जो यहाँ की विधानसभा की सेवा है, मैंने 40 साल में कभी ऐसा नहीं देखा कि अपोजिशन के एमएलए सारी रात वहाँ पे बैठे हैं और मसला यही था, नो कॉन्फिडेंस मोशन जो लेके हम आए उसके ऊपर बहस होनी थी, सरकार उससे भागना चाहती थी। सरकार ने वहाँ हमारा leader of the opposition Charanjit Channi को बोलने नहीं दिया, रौला रप्पा डाला और स्पीकर साहब भाग गए वहां से छोड़ के। तो उसके बाद हम ये चाहते थे ये बहस हो, उसके लिए बजिद्द है हम, उसी तरह चट्टान की तरह खड़े हैं हमारे एमएलए, जबकि वहीं बैठे हैं। हमारा प्रोटेस्ट ये है, जहां से बात खत्म हुई है उसको वहां से शुरू करना है और जब तक कल तक सेशन शुरू नहीं होगा वहीं बैठे बैठे रहेंगे। और उनके लिए तो ऐसी माड़ी बात मैंने कभी नहीं देखी, ऐसा सलूक किया जा रहा है जैसे टेररिस्टों से होता है, टेररिस्टों से।
लाल सिंह जी, ये भी कोई हल तो नहीं है।
देखिए, वो बीमार है, कोई शुगर का मरीज है, खाना तो बहुत दूर की बात है, उनके लिए दवाई अंदर जाने नहीं दे रहे। हम सुबह के यहाँ खड़े हैं, हमारे हम एमएलए हैं, लोगों के चुने हुए नुमाइंदे हैं, हमारे को प्रिविलेज है हमारा, हमारे को अंदर नहीं जाने दे रहे।
चलिए, कांग्रेस यहाँ पर सड़क पर नजर आ रही है और सदन में भी कांग्रेस के विधायक जुटे हुए हैं।
आपके सामने कितनी पुलिस ने हमें घेर रखा, ऐसा कभी हुआ नहीं।
जगतार भुल्लर हमारे साथ आप बने रहिए, हमारे साथ पुनीत परिंजा भी हैं, इस वक्त चंडीगढ़ से ही लाइव हैं। पुनीत, आपसे जानना चाहेंगे कि कांग्रेस इस तरह से, कांग्रेस में हलचल नजर आ रही है, सड़क पर भी नजर आ रही है, सदन में भी नजर आ रही है और डटे हुए हैं पूरी तरीके से कांग्रेस के नेता। सरकार के भीतर क्या कुछ हलचल है, क्या कुछ प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं आपको? पुनीत, आवाज मिल रही है आपको?
जी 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 शमी
पुनीत, हम ये कह रहे हैं कि यहाँ पर सरकार के भीतर क्या हलचल है, क्या प्रतिक्रिया मिल रही है? कांग्रेस एक्टिव नजर आ रही है सड़क पर भी और सदन में भी।
जी, जाहिर तौर पर जो कांग्रेस ने जो आ, जो कह सकते हैं कि सरकार के खिलाफ जो आक्रामक रुख अख्तियार किया है वो सदन से लेकर अब सड़क तक जो है वो पहुंच गया है और यहाँ पर लगातार जो सरकार सरकार के ऊपर जो है वो कांग्रेस की जो राजनीति है वो भारी पड़ती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही है। हालांकि सरकार की तरफ से अभी कुछ सामने नहीं आया। हालांकि ये जरूर बात सामने आ रही है कि वो इसको अमर्यादित करार दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि क्योंकि सदन की गरिमा होती है और जिस तरह से उन्होंने सरकार के मुखिया पर निशाना जो साधा है उसके बाद जो स्थिति है वो खराब हुई है। उसके बाद उन्होंने सदन से वहां से जाना बेहतर समझा। लेकिन कांग्रेस का ये कहना है कि लगातार वो डिमांड कर रहे थे कि जो अविश्वास प्रस्ताव जो कांग्रेस की तरफ से लाया गया था उस पर चर्चा होनी चाहिए थी, उस पर बहस होनी चाहिए थी, लेकिन उस पर बहस नहीं हुई है और इसकी वजह से ही ये माहौल जो है वो खराब हुआ है। और जब दोबारा कल सदन शुरू होगा, आज रात भी जो कांग्रेस के जो विधायक हैं वो यहाँ पर ही डटे रहेंगे। उनका ये कहना है कि वो यहाँ से तब तक नहीं हिलेंगे जब तक उन्हें आश्वासन पूरी तरह से नहीं मिल जाता। लेकिन कल जब दोबारा सदन शुरू होगा वो वहीं पर अंदर सदन में डटे हुए हैं और सदन वहीं से शुरू होगा जहां पर खत्म हुआ था, यानी कि बहस से सदन जो है वो खत्म हुआ था और बहस से ही दोबारा शुरू होगा। यानी कि कांग्रेस के जो कि अब गेंद जो आ, कहा जा सकता है शमी, जहां पे जो गेंद है वो अब कांग्रेस के पाले में है और कांग्रेस यहां पर ये मौका जो है अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहेगी। जाहिर तौर पर कांग्रेस चाहती है कि 2017 में जब विधानसभा चुनाव हो और जनता से जुड़े मुद्दे हैं वो उनको लेकर सीधा जनता के बीच में जाए, जनता की कचहरी में जाए और खुद अमरिंदर सिंह जो है Punjab के मुखिया है कांग्रेस के, वो खुद भी जो अभी डट गए हैं वो और अब जो कांग्रेस के नेता है वो सड़क पर डटे हुए हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल पुनीत, कैप्टन अमरिंदर सिंह कब इनके जो बाहर धरना चल रहा है इसको ज्वाइन करेंगे, क्या जानकारी मिल रही है?
तो जाहिर तौर पर जी जी अभी तक तो जी, अभी तक तो इसमें साफ नहीं हो पाया कि वो कब तक यहाँ पहुंचेंगे, लेकिन जिस तरह से बयानबाजी हो रही है, जो हमारी कन्वर्सेशन हुई है उनके साथ, उनका यही कहना है कि वो भी यहाँ पर आ सकते हैं। हालांकि अंबिका सोनी यहाँ पर पहुंची थी, उन्होंने भी कैप्टन अमरिंदर सिंह से उस समय फोन पर बात की थी। उसके बाद जो तमाम दूसरे विधायक थे उनको भी अंदर नहीं जाने दिया था। काफी धक्का मुक्की यहाँ पर हुई थी, काफी तनावपूर्ण स्थिति जो थी, क्योंकि जाहिर तौर पर जो यहाँ पर सुरक्षा कर्मी है उनको आदेश आया हुआ है ऊपर से कि किसी विधायक जो बाहर जाता है उसको वापस अंदर नहीं आने देना है। और जब यह स्थिति यहाँ पर पैदा हो गई, उसके बाद जब लगा कि यह मामला जो है एक राजनीतिकरण हो सकता है इसका, तो जाहिर तौर पर चंडीगढ़ पुलिस का यहाँ पर सहयोग लिया गया और यहाँ से लगभग एक किलोमीटर दूर जहां से विधानसभा का मेन रास्ता शुरू होता है वहीं पर बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं और जितने कांग्रेस के एमएलए थे अब उनको वहीं पर रोक दिया गया है और वहां पर चंडीगढ़ पुलिस जो है उन्होंने पूरा रास्ता जो है वहां पर बैरिकेड्स के साथ रोक दिया गया है और वहीं पर वो लोग धरने पर बैठ गए हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल पुनीत, कांग्रेस डटी हुई है, सड़कों पर भी डट चुके हैं इनके विधायक और इसके अलावा सदन के अंदर तो कल रात से ही डटे हुए हैं।
जी शमित।
बहुत बहुत शुक्रिया पुनीत परिंजा और जगतार भुल्लर हमारे साथ इस जानकारी के लिए जुड़ने के लिए, और आप दर्शकों का भी शुक्रिया इस बुलेटिन में हमारे साथ जुड़ने के लिए।